सूद्जी बोले एक दिन पर्मानंद से निमगरुही चंचुला ने उमा देवी के पास चाकर प्रणाम किया और दोनों हाथ जोड़कर उनकी इस्तुती कलने लगी बोली गिर्जानंदनी इसकंदन माताओं में मनुष्यन सदा आपका सेवन किया है समस्त सुखों को देने वाली शंभू प्रिये आप ब्रह्म सरूपनी हैं विश्नु और ब्रह्मा आधी देवताओं द्वारा सेव्य हैं आप ही सगुना और निर्गुना हैं तथा आप ही सू चिंडुस्टि पालन और सहार करने वाली हैं तीनो द्विश्नु और महेश्वर इन तीनों देवताओं का आवास इस थान तथा उनकी उत्तन प्रतिस्था करने वाली पराशक्ति आप ही हैं सूधarg जी गहते हैं सवनक जिसे सदगती प्राप्थ हो गई थी भय है चन्चु में प्रेम के आसु उमड़ाय थे तब करुणा से भरी हुए शंकर प्रिया भक्तु बद्सला पार्वती देवी ने चंचुला को संभूधित करके बड़े प्रेम से इस प्रकार कहा सखे चंचुले सुंदरी मैं तुम्हारी हुई इस प्रकार की इस्तुति से भहुत प्रसन हूँ बोलो तुम क्या बर्मांगती हो तुम्हारे लिए मुझे कुछ भी अदेय नहीं है चंचुला बोली निश्पाप गिरिराज कुमारी मेरे पती बिदुग इस समय कहा है उनकी गती कैसे हुई है यह मैं नहीं जानती कल्यान मही दीन बचसले मैं अपने उन पती देव से जिस प्रकास संयवत हो सकूँ वैसा ही उपाई कीजिए महिजवरी महादेवी मेरे पती एक शुद्र जाती है वैश्या के प्रती आसक्त थे और पाप में ही डूबे रहते थे उनकी मृत्यू मुझसे पहले ही हो गई थी ना जाने वे किस गती को प्राप्थ हुए गिर्जा बोली बेटी तुम्हारे बिदू में नाम माला पती बड़ा पापी था उसका अंधाय करण बड़ा ही दूर्शित था वैश्य का उभोग करने वाला वै महमूर मलने के बाद नरक में पड़ा अगनित बर्शों तक नरकों में नाना प्रकार के दुख भोग कर वै पापात्मा अपने शेश पाप को भोगने के लिए बिंधिया परवत पर पिशाच हुआ है इस समय वै पिशास अवस्था में ही है नाना प्रकार के केश उठा रहा है और वै दुस्ट वायू पी कर रहता है वै सभी प्रकार के कस्ट सहता है सूच जी कहते हैं शौनक गौरी देवी की यह बात सुनकर उत्तम वृत का पालन करने वाली चंचुला उस समय पती के महान दुख से दुखी हो गई फिर मन को इस्थिर करके उस ब्राम्हन पत्मी ने व्यथित हरदय से महेशवरी को प्रणाम किया और पुनह पूछा महेशवरी महादेवी मुझ पर करपा कीजिए और दूशित कर्म करने वाले मेरे उस दुस्ट पती का अवुद्धार कर दीजिए कुशित बुद्धी वाले उस पापात्मा पती का किस उपाय से उत्तम गती प्राप्त हो सकती है यह शिग्र ही बताईए पारबती ने कहा तुम्हारा पती ये दिश्यूप पुराण की पुन्यमाई उत्तम कथा को सुने तो सारे दुरगती को पार करके बहे उत्तम गती का भागी हो सकता है अम्रित के समान मधूर अक्षरों से युक्त गवरी देवी का यह वचन आदर पूरबक सुनकर चंचुला ने हाथ जोड़कर मस्तक जुका कर उन्हें बारम बार प्रणाम किया और अपने पती के समस्त पापों की शुद्धी तधा उत्तम गती की प्राप्ती के लिए पारवती देवी से यह प्रात्ना की कि मेरे पती को शिव पूरान चुनाने की ववस्था होनी चाहिए बैब्रामहन पत्रिके बारामबार प्रात्ना करने पर शुव प्रिया गौरी देवी को बड़ी दया आई उन भक्त बचसला महेशवरी गिरी राज-कुमारी ने भगवान शुव की उत्तमकार्थी का गान करने वाली गंधरबराज तुमबुरू को बुला कर उनसे प्रसन्यता पूर्वक इस प्रकार कहा तुम बोरो तुम्हारी भगवान शियुव में प्रिती है तुम मेरे मन की बात जानकर मेरे अभीस्ट कारियों को सिद्ध करने वाले हो इसलिए मैं तुम्हें एक बात कहती हूँ तुम्हारा कल्यान है तुम मेरे इस सखी के साथ शीग्र हे बिंध्या परबत पर जाओ बहां एक महा घोर और भयंकर पिशाच रहता है उसका ब्रतान तुम आरंभ से ही सुनो मैं तुमसे प्रसन्दा पूर्वक सब बताती हूँ पूर्व जनम में बहे पिशाच विंधुग नाम का ब्रामहन मेरी इस सखी चंचुला का पती था परणतु वह दूस्ट वैश्या गामी हो गया इसनान संध्या आधी नित्य कर्म छोड़कर आप अवित्र रहने लगा ग्रोथ के कारण उसकी बुद्धी पर मूता शागई वह करताव्य करताव्य का विवेक नहीं कर पाता था अवक्षय भक्षन सजनों से देश और दोशित बस्तुओं को दान में लेना यहीं उसका सौभाविक कर्म बन गया था वह अस्त्र श्त्र लेकर हिंसा करता बाय हाथ से खाता दीनों को सताता और क्रूरता पूरबक पराए घरों में आग लगा देता था चैंडालों से प्रेम करता और प्रती दिन वैश्य के संपर्क में रहता था बड़ा डुस्ट था वह पापी अपनी पत्नी का परित्याग करके दुस्टों के संग ही आनंद मानता था बहे मृत्यु परियंत दुराचार से ही फसा रहा और फिर अंतकाल आने पर उसकी मृत्यु हो गई बहे पापियों के भोगिस्तान घोर यमपूर में गया बहा बहुत से नर्कों का उपभोग करके वह दुस्ट आत्मत जीव और उस समय पिंध्या परवक पिसाच पर बना हुआ है बही वह दुस्ट पिसाच अपने पापों का फल भोग रहा है तुम उसके आगे यतन पूरवक शिव पूराण की उस दिव्य कथा का प्रवचन करो जो परम पुन्य मई तथा समस्त पापों का नाश करने वाली है शिव पूराण की कथा का श्रवन सबसे उत्कृस्त पून्य कर्म है उससे उसका हदशी ग्रही समस्त पापों से शुद्ध हो जाएगा और वह प्रेद यूनी का परित्याग कर देगा उस दुरगति से युक्त होने पर बिंदुग नामक पिशाच को मेरी आग्या से बिमान पर बिठा कर तुम भगवान शिव के समीप ले आओ सूद्ध जी कहते हैं शौनक महेश्वरी उमा के इस प्रकार के आदेश देने पर गंधर वराज तुमबरू मन ही मन बड़े प्रसन्न हुए उन्होंने अपने भागी की सराहना की तत्पश्चात उस पिशाच की सतिसाधिवी पत्नी चंचुला के साथ बिमान में बैठकर नारज जी के प्रियमित्र तुमबरू बेग पूर्वग बिंध्या चल परबत पर चले गए जहां वै पिशाच रहता था वहाँ उन्होंने उस पिशाच को देखा उसका शरीर विशाल था वै कभी हसता कभी रोता और कभी उचलता था उसकी आकरती बड़ी ही विक्राल थी भगवान शेव की उत्तमकार्थी का गान करने वाले महावली तुरंबूने ने अत्यंत भःंकर पिशाच को पाशो द्वारा बान दिया तद अन्तर तुम्वरू ने श्युपुरान की कथा वाचने का निश्य करके महुस्सा युक्ते स्थान पर मंडप आदि की रशना की इतने मेही संपून लोकों में बड़े बेक से यह प्रचार हो गया कि देवी पारवती की आग्या से एक पिशाच का उद्दार करने की उद्देश से श्युपुरान की उत्तम कथा सुनाने के लिए तुम्वरू बिंध्या परवत पर गये हैं फिर तो उस कथा को सुनने के लिए लोगों से बहुत देवर्शी विशीग्र आ पहुँचे आधर पूर्वक्षे पुरान सुनने के लिए आई हुए लोगों का उस परवत पर बढ़ा अधुतहबं कल्यान कारी समाज जुट गया फिर तुम्वरू ने उस पिशाच को पार्शों से बांद कर आसन पर बिठाया और हाथ में बीना लेकर गौरी पती की कथा का गुंगान आरंब किया पहली अर्थात पिदेश्वर सहिंता से लेकर साथिवी बायू सहिंता तक महत्तम सहिद शिव पुरान की कथा का उन्होंने इस पस्ट बर्णन किया साथव सहिंताओं सहिद विश्णु पुरान का आधर पूर्बक श्रवन करने पर वे सभी शोता पुनह कर्थार्थ हो गए उस परम पुन्यमय शिव पुरान को सुनकर उस पिसाच ने अपने सारे पापों को धोकर पैशाचिक शरी को त्याग दिया फिर शीग रही उसका रूप देव्य हो गया अंग क्रान्ति गौड वर्णने की हो गई शरीर पर श्वेद वस्र तथा सभी प्रकार के पुरुशोचित आभूशन उसके अंगों को उद्दासित करने लगे वह त्रिनेत्र धारी चंद्रशेखर रूप हो गया इस प्रकार दिव्य देह हो कर शिरिमान बिंदुग अपनी प्राण भल्लवा चंचुला के साथ सयंबी पार्वती भल्लव भगवान शिव का गुणगान करने लगा उसके इस्त्री को इस प्रकार के दिव्य रूप से सुशोवी देख वे सभी देवर्शि बड़े विस्मित हुए उनका चित पर्मानन से परिपूर्ण हो गया भगवान महिश्वर का वह अध्भूत चरित्र सुनकर वे सभी शोता परम कृथार्थ होकर प्रेम पूर्वक शिरिशिव का यशोगान करते हुए अपने अपने धाम को चले गए देवे रूप धारी शिरिमान बिंदुग भी सुन्दर विमान पर अपनी प्रियतमा के पास बैठकर सुख पूर्वक आकाश में इस्थित बड़ी शोभा पाने लगा तद अंतर महिश्वर के सुन्दर एवा मनोहर गुणों का गान करता हुआ बहा अपनी प्रियतमा तथा तुमबरू के साथ शीग्रहे शिवधाम में जा पहुचा बहा भगवान महिश्वर तथा पार्वती देवी ने प्रसनिता पूर्वक बिंदुग का बड़ा सतकार किया उसे अपना पार्षद बना लिया उसकी पत्नी चंचुला पार्वती जी की सखी हो गई उस घने भूत जोती सवरूप पर्मानंद में सनातन धाम में आविचा निवास पाकर वे दौनों दमपती परम सुखी हो गए